आपका वापिस स्वागत है मैं विवेक बिंद्रा फाउंडर इंसी यो बड़ा बिजनस डॉट कॉम आज मैं एक सन्यासी की विश्य में बात करूंगा वीडियो थोड़ा अलग होगा आज डिफरेंट होगा सन्यासी के जीवन से पारफुल बिजनस लेसिंस ये एक अलगी सन लिए इसकौन के फाउंडर आचा रहे हैं इसकौन का नाम पूरी दुनिया ने सुना है इनका नाम कम लोगों ने सुना है स्वामी विवेक अनंद को लोग जानते हैं लेकिन इनके बारे में कम जानते हैं आज ऐसी अद्बुत बाते बताऊंगा वीडियो से नजर मत हिला दीजेगा शिला प्रभुपास से आप दुनिया भर के सारे बिजनेस रेसेंस चीख सकते हैं आप पंक्च्वालिटी सीखना चाहते हैं टाइम मैनेजमेंट लीडर्शिप को कैसे त्यार करें एक इंस्टीट्यूशन को कैसे स्केल करें सस्टेनिबिलिटी कैसे लाएं प्र लेड़ एजूकेशन थी शुरू से बहुत तेज़ थे अंग्रीजी में पढ़ाई करी लेकिन इन्होंने डिप्लोमा या डिग्री जो भी थी बिटिश को रिस्पॉंड करते वक्त इन्होंने इंडिपेंडेंस मुव्मेंट पो सको लेने से अस्विकार कर दिया गांधी क बोलेंगे तो अंग्रेज भी डिक्ष्णरी खोल करके उससे मैं समझेंगे कि अंग्रेजी में बोल क्या रहे हैं तब ही नोने प्रभुपात को एक आदेश दिया क्या तुम मिरे लिए काम कर सकते हो तुमारे को शास्त्रों में मन भी लगता और अंग्रेजी भी अच्छी लैप्टॉप टाइप राइटर नहीं होगा कर साथ कंप्यूटर नहीं होता तो मैनुली लिखते थे एक साल लगा करके इनोंने कई पेजिस के अंदर भर करके भगवद गीता को ट्रांस्लेट किया एक दिन फैक्ट्री से वापस आ रहे थे अपने घर पहुंचे जब घर तो ढूंडने लगे कागस कहा है सारे इतनी महिनत की कागस उनको मिलने ही रहे थे बड़े परिशान थे उस समय अपनी धरम पत्नी से पूछा कि वो कहा है जो मैंने भगवद गीता ट्रांस्लेट करी तो अचानक इनकी पत्नी ने जो बोला इनकी होश उड़ गए इनकी पत आखर कि दोने फिर से भगवद गीता लिखनी शुरू करी बाद में यह वरंदावन चले गए कहीं साल वरंण रहे भगवद गीता लिखी उसकी तैयारी करी यह पहले से जानते थे कि दुनिया का नंबर वन देश अमेरिका और अमेरिका का नंबर वन शहर नियॉयॉर्क त थोड़ा इमेजन करिए सतर साल का किसी बुड़े विक्ति का चित्र लेकर आई अपने मन में सतर साल की उमर में 32 दिन की जहाज की लंबी यात्रा जिसमें रस्ते में इनको दो बार हाट अटाक आ गया कुछ केवल साथ में साथ डॉलर लेकि कुछ किताबें लेकर निकल सकता क्योंकि मैं कुछ कर सकता हूं तो मैं कुछ कर रहूंगा और कुछ कुछ कर करके कुछ कुछ कर करके मैं सब कुछ भी कर दूँगा और वो हिम्मत लेकर के निकल पड़े वहां पहुंचे टॉम्स्किन स्क्वेर पार्क नियुएर्क के अंदर उन दिनों वियतनामी और यूएस का वार चल रहा था जिसके करण वहां बहुत हिपीज आ गए थे हिपीज वह हुआ करते थे जो सड़क पर लेट करके इलिसेट सेक्स करना नशा करना वहीं पर नंगे लेटे रहना दो दो चार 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 चेचे महिन तक नहाना नहीं हिपीज ने अच्छली डिफाई कर दिया अमेरिका को अमेरिकन सरकार परिशान थी कि ये लोग अपना घर छोड़ चुके हैं पूरी तरह सबतंतर हो चुके हैं और कुछ भी कर रहे हैं इन्होंने सोचा क्यों ना इनी के साथ शुरुआत किया जाएं सबसे डिफिकल्ट मैन पावर को नो की सुनते नहीं थे बेज़ती करते थे इनके उपर सिगर्ट का धुआप पहेंकते थे इनको टा hairstyle की लंबी लाइन में पीछे धक्या मारके खड़ा कर देथे इंका से मान चूरी कर लेते थे इनकी बेज़ती कorn थे पर प्राओन के लिए फिर भृजन में बोला ऐसा नशा है आपके पास बोला वो कौन सा नशा है बोले हरी नाम का नशा है मैं तुमको हरी नाम लेना सिखा हूँगा मैं तुम भगवजीता पढ़ना सिखा हूँगा अगर तुम कृष्ण के आदेशों को समझ पगए तो उस सबसे ऊंचा नशा है जिसको वो गया अध्यात्मिक जीवन का तो बहुत जीवन के नशे उसके सामने बहुत चोटे पढ़ जाएंगे जीने तरे लोगों ने उनकी बात सुनने शुरू करी यह लोग अपना घर बार पहले ही छोड़ चुके थे प्रवपात को समझ में आ गया ऐसी मैन पावर जिसका कही को पूरी दुनिया में फिला सकेंगे यह अंग्रेजियों की बाद पूरी दुनिया जानती है इसलिए हंटी राइनॉसरस अगर शिकार करना थो गेंड़े का शिकार करो प्रावपाद प्रावपाद सब से कटिन मुद्दा उठाया और उसके बाद अड़ियो को खतन आया और वहीं से प्रहुपातद में यह लीडर्ण फ़लीडिंग लीडर्स त suff wirश यह उन्होंने बंदुक उन्होंने बेज़ा यॉरप में 2 को अफरीटा दो को ास्सरेलिया फिर्टोक रसीया फिर दो रॉको इन्डिया एसा करते जूँक दिया, पैसे की कमी थी इनके पास, सोचा पैसा नहीं है, तो अगर बत्ती पूजा में कामाने वाली, अगर बत्ती का बिजनस इन्होंने अपने शिश्य को करना समझाया, लगबक तीन सालों के अंदर एक मिलियन डॉलर का रिवेन्यू आना शुरू हो गया, अगर ब यह कौन इंडियन सन्यासी आया है, जिसकी कोई जानकारी नहीं किसी को, लेकिन गोरे काले हर धर्म के लोग सीखने लग गए, यह रिलिजिन से आगे लेकर के चले गए, इन्होंने का रिलिजिन नहीं मैं स्पिरिच्वालिटी की बात कर रहा हूं, उसी दौरान एक रिपो प्रवपाद ने बोला नहीं, मैं भगवान नहीं हूं, मैं भगवान का नौकर हूं, तो वो हैरान हो गया, पहली बार कोई ऐसा विक्ति आया है हिंदोस्तान से, जो बोला मैं भगवान नहीं हूं, बगवान का नौकर हूं, तो प्रवपाद नहीं मुझ से गलती हो गई, म मैं भावान का नौकर भी नहीं हूँ, मैं भावान का नौकर बनने का प्रयास कर रहा हूँ. I am all a servant of God, but it is for you to recognize. सारे अमेरिका के अंदर अकबारों में छब गया, कि पहली बारी को यहाँ इंडियन आया है, जो बताता है, I am trying to become servant of God, I am not God. उनी दिनों Henry Ford के पोते Alfred Ford, इनसे मिलने के लिए आये, Henry Ford का नाम बहुत हुआ कर तरा प्रित्वी के अंदर, प्रावपात कम बोलते थे, limited बोलते थे, जब Alfred Ford इनसे मिलने आये, तो प्रावपात ने किवर उनसे एक ही question पूछा, Where is Henry Ford now? हूँ अब हिन्री फोर्ड जीवित नहीं थे बस केवल उनकी आखों में आख डाल के प्रश्ण पूछा एलफर्ड फोर्ड उसी समय गवरा गया उनको समझ आ गया कि यह जीवन किसी के लिए नहीं है कोई नहीं बचने वाला यहां पर उनसी दिन उन्हें प्रभुपात को सरंडर कर दिया और उनसे का मुझे भी भगवत गीता सिखाई है यह ऐसे संत सन्यासी है जिनके कारण आज पूरी दुनिया के अंदर सेकड़ों हजारों ऐसे मंदिर बने जहां भगवत गीता प कोई बैंक लोन नहीं है कंप्लिटली बूट्स्ट्राइब सैलरी देने का पैसा नहीं है लाइफ ताइम वॉलंटियर दे कटे की है दस हजार उन दिनों इनों ने अपने शिश्यों को लेटर पे लिख लिख के बात किया इमाजिन करिए कम्यूनिकेशन बहुत स्लो था मैं और चिठी में प्रशन पूछा था जवाब देते थे पिर चिठी वापिस आती थी पिर उसका उतर देते थे इमाजन करिए 10,000 ऐसे लेटर लिखे नोंने कितना समय के कमी रहा होगा इनके इतने सारे फिलोस्टिफिकल इस्यूस, मैनेजिरियल इस्यूस, परस्नल इस्यूस प्रफेशनल इस्यूस सब पर गाइड किया करते थे वाट्स आप नहीं था, कम्यूनिकेशन नहीं था, वहाँ पर फ्लाइट स्टेज नहीं जाती थी, बावजूद उसके इनोंने बारा साल के अंदर 15 बार पूरी पृत्वी का ब्रहमन किया, एक बात समझ ये, sales is not about selling, it is about building trust in education, building trust in education, विश्वास बढ़ाओ, educate करो, विश्वास बढ़ाओ, educate करो, दुनिया भर में इतना विश्वास बढ़ा दिया, education बढ़ा दिया भगवत गीता के बारे में, के बीटल्स जो समय बहुत famous हुआ करता था, बीटल्स के जॉर्ज हैरिसन ने अपना 70 एकड का फार्म वाटफर्ट में लंडन के नल्दीग इनको डोनेट कर दिया, वो इनका शिश्य बन गया, और अपने रॉक स्टार की गानों के साथ ता कीरतन करने लग गया, उनी दिरो प्रभपाज जी साथ साथ इतनी किताबे लिखना चाते थे, जानते थे, मैं बुड़ा हो गया हूँ सारी चीजे लिख के चला जाओं ताकि लोग उसको असानी से फॉलो कर सकें, उन्होंने खुद से लिखना बन कर दिया, डिक्टा फून ले लिया, डिक्टा फून जानते क्या होता है, उस पर ये रिकॉर्ड करते थे, और चलते चलते रिकॉर्ड करते थे, बैटे बैटे ट्रश्वा करते हैं लिखोंगा टाइप करूं ऊструмент करते हैं तुम रिकार्डिंग को सुनो उसी समय टेक्नलोजी संवाल करते Weid क्भणपत यहां संसरे निकलते हैं घंटा वोक करते हैं लेते हैं उस समय ट्रांसलेट करते हैं यह ख comentarios पर फिर से ट्रांसलेट करते हैं जानते हैं इनके पास समय कम था प्राउपाद ने अपने 12 साल के अंदर वह काम किया जो कि बिल्कुल अकल निये हैं इसमें मैं आपको बात लिखाना चाहता हूं इसको बोलते हैं EFA को बहुत भेंकर फोकस है यह मेरा एक दोस्त है वो मुझे क्या कहता है कि यार विवेक मेरे को 12 साल लग गए एक फैक्टरी को दो फैक्टरी बनाने में जिसमें मैं बहुत पैसा लगाया प्राउपाद बिना पैसे के एक मंदर को 108 मंदर बना दिया बाराइस साल के अंदर यह न्हömं से बिना तन्खा के लोगों से इतना काम करा लेते हैं इसी को बोलते हैं कि वैकुंट से जब वेक्ति सब्सक्राइब नहीं करते हैं उनका प्रेम एक समुद्र कि तरह था श्री गुरु करुणा सिंदू अइसा करुणा का सिंदू सागर्त ही है इन्होंने एक बार जब यह अपने शिश्चे को लेकर के रथ्यात्रा जॉइंग करने गए जगनात्पूरी के अंदर तो वहाँ पे मंदिर के अंदर अंग्रेजों को जाना मना है हिंदू मंदिय ने वो कहते हैं अंग्रेज को लोगों को हम वर्ल्ड लार्जेस्ट वजीटेरिन फूड रिलीफ प्रोग्राम शुरू किया जिसका नाम है फूड फॉर लाइफ तंडे फील्ड ये दुनिया भर के अंदर हजारों मंदिरों के अंदर रोज शाम को हजारों लोगों को फ्री में खाना बढ़ता है इंडिया में मिड़ नहीं करी अपनी सेवाओं को आगे रखा और बिना प्रमोशन के किसी को कभी प्रमोट नहीं किया जानते हैं अमेरिका के अंदर भी आप आपको तो मालूम है स्टीव जॉब्स का स्टैनफोर्ड यूनिवर्शिटी का वो लेक्चर जहां पर उसने खुद ही माना था कि मैं रोज मेरे पाँ पैसा नहीं हुआ करता था एक खाना खाने के लिए एक बार का साथ मील पैदल चलके हरे कृष्णा मुव्मेंट पे फ्री का खाना खाके आया करता था वैसे एक बात बताऊं सुष्टमार स्वराज बोल बोल के ठख गई थी के भगवद गीता को राष्ट्रिय पुस्तक गोशित कर दो आज ये प्रभपात के चलते न्यू जर्सी की सेटन सेटन हॉल यूनिवर्सिटी के अंदर भगवद गीता को कंपल सरी कर दिया हरे क्रिष्णा मुव्मेंट से भगवद गीता को लेके केंबरेज इंटनाशनल यूलिवर्सिटी यूके के अंदर 2020 से वहां भी किताबे कंपल सरी कर दी किया भगवद गीता सिखाने चाहिए क्यों कि आपको वैलियूस देंगी मुरालिटी देंगी क्यारेक्टर देंगी एथिक्स देंगी प्रिंसिपल देंगे ताकि आप एक इंसान को मजबूत मना सको बहराल उनके पास समय कम था 1927 में जब शरी छोड़ने वाले थे उनका वजन आधा हो चुका था इतने पतले इतने कमजोर हो चुके थे कि उनकी शरी पे स्किन बची नहीं हड़ियां और न आपते थे ऐसा की कैसा वेक्ति कर रहे हैं इस समय कॉंशनेस को बिल्ट करना पॉसिबल ही नहीं है प्रहुपाद कि सारे और गन्स काम करना बंद कर चुके थे उनकी उमर बहुत जाड़ा हो चुके थी निकिन उस समय डेथ वेट पे चमा चाहता हूं गलत शब्स कर रहा कभी डेथ नहीं होती लेकिन उस समय उस विस्तरे पे लेट करके प्रहुपा शरीर छोड़ने से पहले भी ट्रांसलेट कर रहे हैं बागवतम को कि मेरे जाने से पहले मैं उतने गुरू के आदिश को पूरा करके जाओं अधभुत डॉक्टर बोला संभा भी नहीं है यह ब प्रहुपा चाहते थे मैं इसको फैमिली रन बिजनस की तरह ना चला हूं इसको इतना प्रोफेशनल कर दूं जैसे बड़े कॉर्परेट्स होते हैं वह फैमिली की तरह नहीं चलते प्रोफेशनल तरीके से चलते हैं उन्होंने एक मैनेजमेंट कमिटी बनाई 12 लोगों की अबैटे करेंगे ताकि कभी भी करप्शन न लेकर कैसे आए जब भी अकेले का फुद का बिसनस जोता तबी करुप्षन आता है कहीं ऐसे गुरुजी है जिनके बेटे भी अपने अप्र पर गुरु बन जाते है यहां पर के बलीफ काबिल वैच्टी को बना जाता है यहां सुनिए कमऑन बिलीव स्पिरिचुल होगा और बिहेवियर प्रफेशनल होगा वह क्या कहते प्रिंसिपल गोबल ग्लोबल है ग्लोबल ग्लोबल प्रिंसिपल पूरी दुनिया में एक जैसे होंगे लेकिन रिसोर्स इस लोकल होंगे अगर आपको पैसा चाहिए तो लोकल लीडर जिससे आप सारे स्पिरिचुल भी और बिजनेस भी सारे लेसन एक साल ले सकते हो रियर लीडर्शिप वीडियो को डाउनलोड वॉट्साप पे करके पूरे देश में पहुंचाईए श्वामी विवेकानन को जानते हैं शिला प्रवपात को भी पहुंचाएंगे प पुरी दुन्या में पहुंचाएंए